हेलो दोस्तों, तो आज हम समझने वाले हैं working principle of DC motor. तो बहुत ही बेसिक लेवल से हम शुरू करेंगे और मोटर की स्टार्टिंग देखेंगे किस तरह से हम मोटर को चला सकते हैं। ठीक है, तो मोटर के बेसिक पार्ट से शुरू करेंगे। तो देखिए हमारे पास एक dc motor है यहाँ पे। तो ये जो dc motor है उसके अंदर वाइंडिंग किस तरह से हो रही है, उसका स्टेटर क्या है, रोटर क्या है, करंट कहाँ से हो रहा है, इस सारे को समझने के लिए ना हमें फिर से वही बेसिक पार्ट को समझना होगा। बेसिक पार्ट है क्या? बेसिक पार्ट एक्चुअली शुरू होता है मैग्नेट से। ठीक है, हमें मैग्नेट्स को समझना होगा अगर हमने इसको समझना है। तो पहले हम थोड़ा सा एक बार मैग्नेट के बारे में देख लें। तो हमारे पास देखिए मैग्नेट में, मैग्नेट में सिंपल सी बात क्या, नॉर्थ और साउथ पोल होता है। ठीक है, ये हमें पता है, इसके बारे में हमें नॉलेज है। इसमें हमारे पास देखिए नॉर्थ और नॉर्थ सेम जो होते हैं पोल्स, वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं, और जो अलग-अलग होते हैं नॉर्थ और साउथ है जैसे, वो आपस में अट्रैक्ट करेंगे। अगर नॉर्थ और साउथ रखते हैं तो ये अट्रैक्ट करेंगे एक दूसरे को, इसके बारे में हमें पता है। ठीक है, अगर हम इसके ऊपर शील्ड रखते हैं, इस शील्ड के ऊपर हम आयरन का पाउडर डाल देंगे। इस आयरन के पाउडर से हमें पता लगता है कि ये देखिए इसकी डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से हो जाती है, और यहाँ पे देखिए डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह से है, और यहाँ पे और यहाँ पे किस तरह से है। ठीक है, हमें मैग्नेट्स को ही समझना है अगर इसको समझना है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अब हम इसका मैग्नेट्स का जो पोल्स हैं यहाँ पे नॉर्थ और साउथ था उल्टा कर देंगे और नॉर्थ और नॉर्थ को देखते हैं। जब इस तरह से छोड़ते हैं इसको तो ये क्या करेगा, नॉर्थ और नॉर्थ और साउथ साउथ दोनों आपस में क्या करते हैं, रिपेल कर देते हैं, इस तरह से रिपेल कर देंगे। अब देखिए आपको सीधा सा प्रिंसिपल समझ आ जाएगा इसका कि ये Working Principle क्या है इसका। देखिए हमारे पास एक मैग्नेट इस तरह रख दें, अगर इस तरह से मैग्नेट रख दी और हमने क्या किया, एक दूसरी मैग्नेट ली और इसका नॉर्थ और इसका साउथ आपस में नज़दीक लाए ना, तो इससे क्या होगा, ये अट्रैक्शन होगी आपस में, ये अट्रैक्शन होगी। ठीक है, इस तरह से देखिए अट्रैक्ट हो रहे हैं। अगर हम इस तरह से नॉर्थ और नॉर्थ को आपस में लाएं तो उससे क्या होगा, रिपेल करेगा, तो ये इसको धक्का मार देगा। ठीक है, ये इसको धक्का मार देगा। अभी देखिए हमने फिर यहाँ पे नॉर्थ जब आ गया दोबारा, फिर से इसने धक्का मार दिया इसे। बात समझ रहे हैं, हमने ये मैग्नेट से दूसरी मैग्नेट को धक्का मारा और कुछ नहीं किया। ये देखो ये फिर से धक्का मार दिया, ये फिर से। ठीक है, अब हमने एक और फायदा उठाया इसका, किस तरह से हमने दो मैग्नेट ले लिए। देखो अब इसको बड़ा अच्छे तरीके से समझना। देखिए साउथ साउथ, ये नॉर्थ नॉर्थ, ये दोनों साउथ, ये दोनों नॉर्थ, ये इसको रिपेल करेगा, ये इसको रिपेल करेगा। अगली बार में क्या होगा, जब ये घूम के इधर आएगा, ये साउथ वाला इधर आ जाएगा, ये नॉर्थ वाला इधर आ जाएगा, ये अपने हाथ को भी घुमा लेगा, ठीक है। देखो ये घुमा देता है। तो इससे होता है क्या है, ये देखो इससे होता क्या है कि मोटर का प्रिंसिपल बन जाता है। दोबारा एक बार देख लो किस तरह से था कि हमने यहाँ पे रखा एक मैग्नेट को बीच में, इससे देखो करके दिखाया, घूम घूम सकता है, ये इजी है। ये रिपेल कर दिया इसको, रिपेल कर दिया इसको, ठीक है, एक मैग्नेट से रिपेल कर रहा है। अब दो मैग्नेट से क्या करेगा, उससे और ज्यादा रिपल्शन क्रिएट करेगा। ये देखो रिपल्शन क्रिएट होगी। अगर आपको ये समझ आ गया ना तो आप ये समझिए कि आपको मोटर समझ आ गई। अगर ये समझ आ गया, इतनी बात तो अभी तक समझ आ चुकी है ये नहीं कि हमारे पास एक मैग्नेट बीच में है और उसका क्या है, यहाँ पे नॉर्थ है, यहाँ पे साउथ है। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा मैग्नेट का नॉर्थ और ये साउथ, और ये वाले मैग्नेट का क्या होगा, ये साउथ और ये नॉर्थ। ये जब घूम जाएगा तो ये बन जाएगा हमारे पास साउथ और ये नॉर्थ। हम इसको भी घुमा देंगे और इसको घुमाने के बाद यहाँ पे आ जाएगा साउथ, यहाँ पे नॉर्थ, और यहाँ पे क्या आ जाएगा नॉर्थ और यहाँ पे साउथ। ये हम काम कैसे कर रहे हैं, हाथों से कर रहे हैं। ये हम हाथों से मोटर तैयार कर दी हमने, लेकिन अब हाथों से तो ये काम कर नहीं सकते ना। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि मैग्नेट अपने आप ये काम करे। ये जो पोल चेंज हो रहे हैं ना, नॉर्थ साउथ अपने आप चेंज हो रहे हैं, ये हम ना करें, ये करंट कर दे। उसके लिए हमने इलेक्ट्रोमैग्नेट बनाई। अब इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होती है, अब देखते हैं कि इलेक्ट्रोमैग्नेट क्या होती है। देखिए हमारे पास ये क्या है, एक कील है, कील के ऊपर हमने वायरिंग लगा दी, वायरिंग लगा दी। अगर हम इसमें से करंट पास करें, अगर हम इसमें से करंट पास करें तो ये क्या बन जाएगा, ये इलेक्ट्रोमैग्नेट बन जाएगा। क्या बन जाएगा, इलेक्ट्रोमैग्नेट। देखिए अगर हम इसको, ये देखो वायर है ना, जो ये वाली वायर है, ये क्या हुआ है, पीछे एक बैटरी लगाई है जिसके साथ कनेक्ट किया है। तो ये देखो इस तरह से कनेक्ट कर दिया। ये बैटरी के साथ जब कनेक्शन में आया तो ये क्या बन गया, ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट बन गया, ठीक है। अभी इलेक्ट्रोमैग्नेट जैसे ही ऑन करते हैं तो करंट इसमें से फ्लो करेगा, ये मैग्नेट पूरा क्रिएट करेगा यहाँ पे, ठीक है। करंट यहाँ से वापस जा रहा है, करंट फ्लो हो रहा है इसमें से। अब इस इलेक्ट्रोमैग्नेट को यूज कर सकते हो आप, कहीं पे भी यूज कर सकते हो, ठीक है। हम इसका छोटा सा यूज दिखाते हैं कि ये देखिए पिन्स इसको चिपका दिया, तो मतलब क्या है कि हम इलेक्ट्रोमैग्नेट का सहारा लेंगे। अब अब हमारे पास यहां पे जो मैग्नेट्स बन रही थी ना, उसकी बजाय हम इलेक्ट्रोमैग्नेट्स बनाएंगे और वो इलेक्ट्रोमैग्नेट हमारे काम की होगी। अभी तक तो पहले क्या किया, मैग्नेट, फिर इलेक्ट्रोमैग्नेट, उस इलेक्ट्रोमैग्नेट के सहारे हम तैयार करेंगे इसको। अब ये जो मैग्नेट से ना, ये देखिए मैग्नेट से कर रहा था, अब इसने क्या किया, इसी को रिप्लेस करके बनाया क्या, इलेक्ट्रोमैग्नेट के सहारे यही मॉडल बनाया, यही सेम मॉडल बनाया किसके सहारे, इलेक्ट्रोमैग्नेट्स के। अब देखिए हमारे पास ये बीच में जो कील है ये एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है, ये भी एक इलेक्ट्रोमैग्नेट है, ये भी इलेक्ट्रोमैग्नेट है। तो हमने इसको हमने इसको इलेक्ट्रोमैग्नेट के सहारे, इसको इलेक्ट्रोमैग्नेट के सहारे जोड़ना है, ठीक है। ये मॉडल समझ आ रहा है। अभी ये देखिए चला के दिखाएगा कि किस तरह से अगर मैं करंट पास करूं, इसमें से करंट पास करूं तो ये मूव करना शुरू कर देगा, मोटर बन जाएगी। कितना सिंपल सा है ना। अब हम समझते हैं कि ये चल कैसे गई। अब इसको समझने के लिए क्या करेंगे, हम इसमें इलेक्ट्रोमैग्नेट तैयार करेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेट तैयार करेंगे। यहाँ पे देखिए मैग्नेट है, जो पुराना प्रिंसिपल क्या था, दो बाहर मैग्नेट और बीच में एक मैग्नेट। हम यहाँ पे जो मैग्नेट बना रहे हैं ना वो इलेक्ट्रोमैग्नेट तैयार कर रहे हैं। बस इतना सा ध्यान रखना है कि हम जो बीच में एक तैयार कर रहे हैं वो इलेक्ट्रोमैग्नेट तैयार कर रहे हैं। हमने क्या करना है, इस तरह से एक वायर बना देनी है और इसके साथ कनेक्शन दे देना है, देखिए इलेक्ट्रिसिटी का, इस पे भी और इस पे भी। हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन दे देंगे। दो वायर लेंगे, जो बिजली की वायर है वो इसमें यहाँ पे भी और यहाँ पे भी लगा देंगे और ये सारा जो कनेक्शन है वो एक बैटरी के साथ कर देते हैं। अब हम तैयार करेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेट, ठीक है। अब हम इलेक्ट्रोमैग्नेट तैयार करेंगे। यहाँ पे देखिए एक वायर है जिसके साथ हम कनेक्शन दे देंगे बैटरी का। जब इसमें से करंट पास करेगा तो एक एंड इसका बन जाएगा नॉर्थ और दूसरा बन जाएगा साउथ। अब ये देखिए हमने करंट फ्लो करवाया तो इस एंड पे अलग पोल और इस एंड पे अलग पोल बन जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास करंट का डायरेक्शन इसमें देखिए ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल बन गया। डायरेक्शन ऑफ करंट पे डिपेंड करेगा कि करंट यहां से इधर जा रहा है या इधर से यहां जा रहा है। जहां से डायरेक्शन देखेंगे उस डायरेक्शन के अकॉर्डिंग साउथ और नॉर्थ पोल बनते हैं। हमें क्या करना है, हमें करंट सप्लाई देना है, बस हमें करंट सप्लाई देना है और उससे नॉर्थ और साउथ पोल बना सकते हैं हम, ठीक है। ये चीज समझ आ गई। इलेक्ट्रोमैग्नेट के पोल्स बनाए जा सकते हैं हम, हमारे पास पोल्स किस तरह से तैयार हो सकते हैं। अगर हम देखो कनेक्शन चेंज कर दें, अगर कनेक्शन चेंज कर दें, अब हमारे पास पोल्स चेंज हो गए, यहाँ पे नॉर्थ पोल और यहाँ पे साउथ पोल आ गया, यहाँ पे चेंज हो गए ना। अब हमने क्या करना है, अब हमने कनेक्शन देना है इसको। ये देखिए ये इसमें ये बड़ी मैग्नेट का साउथ पोल है, यहाँ पे नॉर्थ पोल है, हमने इसको करंट देना है, ठीक है, इसको करंट देना है और इसको करंट देने के लिए हमने वायर्स के साथ इसका कनेक्शन कर दिया है, ठीक है। जैसे ही हम ऑन करते हैं, ठीक है, इसको ऑन करेंगे हम तो हमारे पास होगा क्या, एक जो हमारे पास ये ये जो मेरे पास इलेक्ट्रोमैग्नेट है उसमें हमारे पास एक नॉर्थ बन जाएगा एक साउथ, तो ये देखो घूम गया, कैसे घूम गया? क्योंकि ये पहले ये पोजीशन जो थी, पहले जो पोजीशन थी उसमें वो साउथ बन गया था, ये साउथ बन गया था, ये नॉर्थ बन गया था, ये तो इसने रिपेल कर दिया इसको, ठीक है, समझ रहे हैं। तो इसने रिपेल, अब हमने करना क्या है कि एक बार तो घूम गया अभी, लेकिन करंट इस तरफ से जा रहा था, अभी साउथ ये, साउथ ये था, नॉर्थ वो था। अब हमने इसका बस करंट चेंज करना है, बस देखिए ये करंट चेंज कर दिया और वो घूम गया। जैसे ही हम इसका करंट चेंज करते हैं, इसकी डायरेक्शन चेंज करते हैं, वहां पे साउथ और नॉर्थ पोल जो है वो चेंज हो जाते हैं। तो हमारे पास ये देखो करंट चेंज, ये देखो सिर्फ इतना सा काम करना है हमने। ये जो काम कर रहा है हाथ से, देखो जो पहले मैग्नेट घुमा रहा था ना, वो अब ये करंट को फ्लो करा, लेकिन प्रॉब्लम ये यहाँ पे फंस जाएगा ये। तो इसके लिए हमने क्या बनाया, यहाँ पे ब्रशेस बनाए कि करंट पहुंचाने के लिए हम नहीं करेंगे, हम, हम बंदा थोड़ा ना रखेंगे कि यार ऐसा करते रहियो बस, ठीक है, करंट इधर इधर पहुंचाते रहियो और हमारा काम होता रहेगा, ऐसा नहीं है ना। हमने क्या किया, यहाँ पे ब्रशेस लगा दिए और इसका कनेक्शन ये देखिए इस तरह से टच में लाया गया कि करंट इसको दे और आगे चला जाए और दूसरी साइड इसको दे और आगे चला जाए करंट, ठीक है। तो हमारे पास ये करंट जो है इसके साथ टच में आ रहा है। अब हमने नहीं चेंज करना, हमने करंट को नहीं चेंज करना, अपने आप करंट चेंज होगा, कभी यहां से निकलेगा कभी उल्टा साइड से। इसको हम समझेंगे ब्रशेस को एक एनिमेशन के थ्रू। जैसे हमने बेसिक लेवल समझना है तो ब्रशेस इसके अंदर किस तरह से काम करते हैं उसके लिए एक छोटी सी एनिमेशन है जिसके आपको ज़्यादा समझ आ जाएगा। अब इस एनिमेशन में देखते हैं कि ये ब्रशेस किस तरह से काम करते हैं। अभी देखो स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि ये इसके साथ कनेक्शन है, ये यहाँ से कनेक्शन है, तो नॉर्थ पोल ये है और ये साउथ पोल है, ठीक है। इस तरह से पोल्स बने हैं। जैसे ही हम इसको घुमाते हैं, ठीक है, नेक्स्ट टाइम में जब हमारे पास करंट फ्लो होगा, अब ये कनेक्शन इसके साथ इसका बन गया, इसका इसके साथ कनेक्शन बन गया, अब ये साउथ पोल ये बन गया, नॉर्थ पोल ये बन गया। तो ये पोल चेंज हो रहे हैं। जो हमने बेसिक मैग्नेट बनाई थी ना, मैग्नेट में हम पोल चेंज कर रहे थे, वो चीज पोल जो है यहाँ पे चेंज हो रहे हैं, पोल यहाँ पे चेंज हो रहे हैं और वो किसकी हेल्प से हो रहे हैं, ये ब्रशेस की हेल्प से हो रहे हैं। हमने ये ब्रशेस बनाए और इसकी हेल्प से काम कर दिया। अब लेकिन इसमें क्या होता है कि हम ये देखो, ये चीज पोल्स आपको समझ आएगा कि ये पोल्स किस तरह से चेंज होते हैं, ये इजी है। हमारे पास देखिए एक ही वायर है, एक ही वायर है और ब्रश भी इस तरह से दो है। अगर हम इसमें रोटेशन बढ़ाना चाहते हैं कि स्पीड बढ़ाना चाहते हैं, हम क्या करेंगे, वायर्स बढ़ा देंगे, वायर्स बढ़ा देंगे और इनको भी ज़्यादा क्वांटिटी में लगा देंगे, ब्रशेस को भी ज़्यादा क्वांटिटी में लगा देंगे, ठीक है। ये वायर्स जितनी बढ़ती जाएंगी, वो देखो ये वायर्स और ज़्यादा बढ़ा दी और यहाँ पे ब्रशेस भी ज़्यादा बढ़ गए, और जैसे जैसे वायर्स ज़्यादा बढ़ती जाएंगी उतना ज़्यादा स्पीड बढ़ती जाएगी हमारे पास इसकी, ठीक है। और ये एक्चुअल में जो दिखता है वो इस तरह का होता है। एक्चुअल में हमारे पास वायर्स इस तरह से जाती हैं, एक हमारे पास नॉर्थ, दूसरा साउथ, नॉर्थ साउथ, इस तरह से सारे नॉर्थ साउथ इस तरह से बनाए जाते हैं। तो हमारे पास ये वाइंडिंग जो है वो इस तरह से की जाती है, वो हमारे पास मॉडल था जो समझाने के लिए मॉडल हमने बनाया था, ठीक है। लेकिन इसकी जो प्रॉपर वायरिंग है वो इस तरह से करी जाती है और इस वायरिंग के कारण इसको हम, ये घूम रहा है ना, देखिए वायरिंग ये के कारण घूम रहा है, और इसको कहते हैं रोटर। क्या कहते हैं? रोटर कह देते हैं। और बाहर जो मैग्नेट्स लगाई हैं उसको हम क्या कह देते हैं? स्टेटर्स। तो बाहर जो पार्ट है, बाहर वाला जो पार्ट है वो स्टेटर क्या है? स्टेटर होता है जो रुका हुआ होता है। रोटर क्या होता है? जो रोटेट कर रहा होता है। तो अंदर वाला पार्ट रोटेट कर रहा है, ठीक है। हमने मैग्नेट्स को घुमाया, उसके बाद इलेक्ट्रोमैग्नेट्स लगाई और उस इलेक्ट्रोमैग्नेट की हेल्प से हमने क्या किया, एक मोटर तैयार कर दी। और उस मोटर से हमने क्या किया है, आज देखिए हर जगह पे आप टॉयज भी देखेंगे छोटे छोटे, तो उसमें भी मोटर जो लगी है वो dc motor लगी हुई है। आपको प्रिंसिपल समझना है कि हमें सिर्फ नॉर्थ नॉर्थ को धक्का और साउथ साउथ को धक्का मारेगा, बस इतना सा काम करना है, ठीक है। उससे हमारे पास सारी मोटर्स की प्रिंसिपल हमें समझ आ जाएंगे। तो हम देखिए जैसे हमने मैग्नेट्स ऐसे रखे हुए थे, अब मैग्नेट भी बढ़ा सकते हैं, साइड में मैग्नेट बढ़ाते हैं और उसके कारण हमारे पास क्या है, मैग्नेटिक फील्ड बढ़ती है। और उस मैग्नेटिक फील्ड बढ़ने के कारण हमारे पास यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बढ़ती है, अंदर हमारे पास वायर्स की मैग्नेटिक फील्ड बढ़ती है, तब ये क्या करता है, ये रोटेट करना शुरू कर देता है। तो ये रोटेट करना शुरू कर देगा। तो आपको बेसिक समझना होगा, बड़ी चीज़ें हम पढ़ना शुरू कर देते हैं और बेसिक नहीं पढ़ते हैं। बेसिक ये है जो समझने वाला है। आई होप कि ये चीज़ आपको समझ आई होगी। अगर समझ आई है तो लाइक ज़रूर कर दें, बटन ज़रूर दबा दें उसका लाइक का, और अगर नहीं आई तो प्लीज़ सच में बताएं कि आपको समझ आई या नहीं आई। Thank you, thank you so much.